मैंने कुछ वीडियोस तैयार किए जिनसे आप एक महीने में अंग्रेजी पढ़ना सीख जाओगे। मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी नहीं ले रहा हूँ, लेकिन नब्बे परसेंट आप पढ़ना सीख जाओगे। बाकी आप निरंतर अभ्यास करेंगे, बुक्स पढ़ेंगे और न्यूज़पेपर्स पढ़ेंगे तो आपका उच्चारण बिल्कुल सही होता चला जाएगा। तो देखिए, ENGLISH में शुरुआत करते हैं हम अल्फ़ाबेट से, A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. मतलब इस, और जो मैंने ब्लॉक्स बनाए, देखिए ए ई आई ओ और यू, इसके अलावा एक और है वाई। ये हमारी मात्राएं हैं, समझ लीजिए कुछ जो मेन है पांच, ए ई आई ओ यू और उसके अलावा वाई। जैसे लिखा बी, तो बी अगर हम बोल रहे हैं तो हिंदी में कौन सा उच्चारण होगा उससे? बी से, बी में क्या बा, बी से बा होगा। उसके बाद सी, तो सी से क्या निकल रहा हमारे मुंह से? हमारे मुंह से तो सी यानी कि सा निकल रहा है। क्या निकल रहा है? सा। तो सा भी होगा और का भी होगा। सी से सा भी होगा और का भी होगा। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट, सी वाला ये जो है बहुत इंपॉर्टेंट, सी से कब का होता है और कब सा होता है, ये हम लोग देखेंगे। देखिए, अगर सी के साथ आई, ई और वाई हैं, सी के तुरंत बाद, सी के तुरंत बाद आई है, ई है या वाई है, तो सी को हम पढ़ेंगे सा। क्या पढ़ेंगे? सी को पढ़ेंगे सा, ये ध्यान रखिएगा। और बाकी कोई भी मात्रा होगी तो का पढ़ेंगे। डी से क्या पढ़ते हैं हम? डी, डी में क्या आ रहा? डा आ रहा। क्या आ रहा? डा। ये ना समझिएगा कि डी से दा, अंग्रेजी में दा होते नहीं है, दा से दबात ये होता नहीं, नहीं है ना, दा नहीं होता अंग्रेजी में, डा होता है। एफ, एफ में क्या है? फा। क्या आएगा? फा। तो एफ से फा हो जाएगा। उसके बाद जी, जी में क्या मुंह से हमारे निकल रहा है? जा, या तो जा होगा या गा होगा। जी से गा और जा। एच, अब इसमें थोड़ा सा अंतर है, इसमें एच से हा पढ़ा जाए अंग्रेजी में, क्या पढ़ेंगे? हा। उसके बाद जे, जे जा, जे जा, है ना, जा पढ़ेंगे जे से। उसके बाद है के, के का, के बोल रहे हैं तो हमारे मुंह से हिंदी क्या निकल रहा है वर्ण का। एल क्या होगा इससे? ला। बहुत बढ़िया। अब आप लोग बताओ, सोचते रहो, हम्म, इससे क्या होगा सोचो। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, समझ गए आप लोग। हाँ, म, क्या होगा? म। एन से क्या होगा? देखो बताओ। हाँ, ना होगा, ना। और ओ से आ, ओ से पढ़ेंगे हम आ।
ठीक है, ये मात्रा है, इसके बारे में भी बाद में बताऊंगा इसके ना। ओ, ओ के बाद क्या आता है? पी। पी में क्या निकल रहा है हमारे मुंह से? बिल्कुल सही, पा। क्यू, क्यू से क्या होगा? हमारे मुंह से क्या निकला? का। क्यू से का, क्यू से निकल रहा है का। आर, आर र, र, आर से र। उसके बाद एस, एस से दो चीजें निकल सकती हैं, या तो एस या ज, दो चीजें निकलेंगी। इसके बाद आता है हमारा टी। टी से अंग्रेजी में ता नहीं होगा, ध्यान रखिएगा, टी से अंग्रेजी में टा होगा, समझ रहे हैं? यू, यू से हमारा क्या होगा? आ। और इसके बाद आता है वी, वी व, व हो जाएगा। उसके बाद आता है वी से क्या होगा? व, वेरी गुड। डब्ल्यू, अब डब्ल्यू से क्या होगा सोचो जरा सा, डब्ल्यू से थोड़ा चेंज होगा, वा, डब्ल्यू से वा। और फिर आता है हमारा एक्स, एक्स से आएगा हमारा, एक्स से आएगा जा, एक्स से जा। वाई, वाई से क्या होगा? या। जेड, जेड से क्या होगा? जा। मैंने आई मुझसे छूट गया, आई से ई। पी एन, देखिए बहुत ध्यान सुनिएगा, पी एन। अब दो चीजें इसमें हैं लेकिन इसको पढ़ेंगे न, क्या पढ़ें? पी एन को क्या पढ़ेंगे? न। के एन, इसको भी इसी तरह पढ़ेंगे न, के एन से न। जी एन क्या पढ़ेंगे? न। और उसके बाद आता है हमारा पी एस, इसमें भी एक ही पढ़ेंगे, बाद वाला क्या पढ़ेंगे? सा। पी एस से होगा सा। टी आर, इसमें दोनों पढ़ लेंगे, ट्रा, टी आर से ट्रा। उसके बाद आता है डी आर, ड्रा। डी आर से क्या पढ़ेंगे? ड्रा। अब आप लोग बताओ भाई अगला क्या होगा, इसको क्या पढ़ेंगे? ब्र। सी आर से क्या होगा? मैंने बताया था सी के बाद अगर क्या होगा? C H R, C H R से भी क्र होगा, क्या होगा? क्र। टी सी एच क्या होगा? च, समझ रहे हैं? एफ आर से क्या होगा? दोनों जोड़ दीजिए, एफ आर से फ्र। जी आर से क्या होगा? जी आर से ग्र। पी आर से प्र। एल एफ, इससे होगा फ, एक ही पढ़ा जाएगा फ। एस एच श, एस एच से क्या पढ़ेंगे? श।
एस टी दोनों जोड़ के पढ़ेंगे स्ट, एस पी स्प, सी के केवल एक पढ़ेंगे, सी के से क्या होगा? क। सी एच, सी एच से क्या पढ़ेंगे? क और च दोनों पढ़ेंगे। सी एच से क और च दोनों पढ़ेंगे। इसके बाद आता है टी एच, टी एच से हम पढ़ेंगे द और थ, द और था दोनों पढ़ेंगे टी एच से। पी एच, पी एच से पढ़ेंगे फ, पी एच से पढ़ेंगे फ। जी एच, जी एच से हम ग भी पढ़ेंगे और घ भी पढ़ेंगे। जी एच टी, देखिए बहुत ध्यान से सुनिएगा, जी एच टी से हम ट पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? ट। अब देखते हैं आप लोगों ने कितना सीखा। जो अल्फ़ाबेट्स आ रहे हैं इनसे हिंदी में क्या पढ़ेंगे? टी से क्या पढ़ेंगे बताइए? हाँ वेरी गुड। Are से क्या पढ़ेंगे? अगर आर लिखा तो हिंदी में क्या पढ़ेंगे? रा। एन से क्या पढ़ेंगे? हाँ बिल्कुल सही, न। अब आप लोग बताइए, देखिए और बताइए इनसे हम पढ़ेंगे क्या? बी से बा पढ़ेंगे, एच से हा पढ़ेंगे, टी से टा पढ़ेंगे, आर से रा पढ़ेंगे, एस से सा पढ़ेंगे, जेड से जा पढ़ेंगे। अब जो मैंने बताया था उसी पढ़े। सी, सी से कब सा पढ़ेंगे कब का पढ़ेंगे मैंने बता दिया आप लोगों को। अब आप लोग पढ़िए इससे क्या हिंदी में क्या उच्चारण होगा इनका, देखिए और बताइए, कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, पढ़ते रहिए। सी एच आर से मैंने बताया था, सी एच आर से क्रा होगा, पी एस से सा होगा। देखिए पढ़िए। पी आर से क्या होगा आप लोग बताइए, दोनों जोड़ के बताया। जी एन से मैंने बताया था केवल एन वाला उच्चारण हो, के एन जी एन पी एन इनसे ना ही पढ़ा जाएगा। जी एच से क्या होगा, जी एच टी से क्या पढ़ेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है मैंने बताया था। टी सी एच से क्या पढ़ेंगे, जो ना समझ में आए तो पीछे बैक करके इसको जो है देख भी लीजिएगा। अभ्यास निरंतर करना, ये चीज़ अगर आप शुरुआत में सीख जाएंगे तो समझ लीजिए अंग्रेजी का बीस परसेंट आपने सीख लिया। अब हम लोग अगले अभ्यास में मिलते हैं। आज इस अभ्यास का रिवीजन करिए और नीचे जो एंड स्क्रीन पर जो वीडियो दिए हैं उनको आप देखिए और देखकर अगले अभ्यास की तरफ जाइए। अगला अभ्यास बहुत आसान है।